मूवी के शुरुआत में हम एक शेहर को देखते हैं, जो पूरी तरह से सुनसान और खाली पड़ा हुआ था, जीसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वहाँ बहुत दिनों से कोई भी इंसान मौजूद ही ना हो, और फिर हम वहाँ के एक बड़े दुकान को देखते हैं, जिस आपने बिमार बेटे माकस को बहुत ही सावदानी से एक मेडिसिन उतार कर खिलाती है, और उदर वियू फर्ष पर चौक की मदद से एक एरोप्लेन का चित्र बनाता है, और फिर रेगन को हाथों से इशारा करके प्लेन उड़ाने के बारे में दिखाता है, फिर वहाँ से चूटकर एक अलमारी के पास जाता है, जहां पर बहुत से टॉइज रखे होते हैं, और वहीं उपर एक प्लेन भी रखा होता है, जिससे भी उन नीचे उतारने की कोशिश करता है, परन्त में वह प्लेन उसकी हाथ से छूटकर नीचे गिर जाता है, जिसे रेगन जमी पर पहले ही बाग कर पकड़ लेती है, और तभी वहाँ पर उनके डैड ली आ जाते हैं, जिसे देखर रेगन उस प्लेन को नीचे रख देती है, और अपने डैड के पास आ जाती है, जहां लीव उसे बहुत सारे टूल्स और रेडियो सिगनल्स को कनेक करने के लिए इस डिव कर सब लोग घबरा जाते हैं, तब ली विव को समझाता है और उसे उस तॉय को लेकर उसकी बैटरी निकाल कर अलग कर देता है, और फिर सब को घर चलने का इशारा करता है, पर तभी रेगन विव को बिना बैटरी के प्लेन से खेलने के लिए कहती है, और उसे वो प्लेन आने जाने के रास्ते में बालू और रेट को फैला कर रखा है, ताकि उनके चलने का भी आवाज ना हो, जिससे अब वो सब चलते चलते जंगल में पूल पर आ जाते हैं, जहां बे सबसे पीछे चल रहा होता है, और तभी वो एक जगा पर रूपकर उस प्लेन में बैटरी लगा कर उसे चालो कर देता है, जिससे वो प्लेन आवाज करने लगता है, जिससे सुनकर ली, एविलिन और माकस बहुती बुरी तरह से डर जाते हैं, अब यहां में फाइनली समझाता है कि रेगन सुन नहीं सकती थी, और तब ली वी को बचाने के लिए बागते हो उसके पास आता है, लेकिन तभी जंगल की दूसी तरफ से एक बहुती बयानक और डरावना एलियन प्लेन की आवाज सुनकर भी उन पर हमला कर देता है, और फीरंट में उसे मार डालता है, जिससे देखकर सबी लोग सहम जाते हैं, और एविलिन दुखी के मारे रोने लगती है, अब इसके बाद हम इस गटना के लगबख 400 दिन बात का समय देखते हैं, जहां पर पूरे धर्ती पर बहुत कमी लोग बचे हुए हैं, उनी में से ली और उसका परिवार भी अपने आपको उन एलियन से बचा कर सेफ रखी हुई थी, और अब ली अपने गर के हर रास्ते पर कैमरा लगा कर नजर रखता है, जिसके बोर्ड पर उन एलियन के बारे में लिखा होता है, कि ये एलियन देख नहीं सकते, पर वो हर छोटी सी छोटी आवास को भी दूर से सुन लेते हैं, और उस आवास पर वो हमला करके उन्हें अपना शिकार बनाते हैं, और ली ने अपने एरिया में तीन एलियन के होने के बारे में भी उस बोर्ड पर लिखा था, और फिर वो अपने कमरे में रेडियो सिगनल की मदद से अलग अलग जगा पर कम्यूक्येट करने की कोशिश करता है, पर उसका सिगनल किसी से भी कनेक नहीं होता, वाहीं दूसी और हमें प पचाया जा सके, उदर शाम उने पर ले एक टावर पर चड़ कर आग जलाता है, जिसकी बाद उसे जंगल में दूर कही जगह पर आग जलतावा दिखाय देता है, जो लोग अब भी उन एलियन से भचे हुए होते हैं, इसलिए रोज शाम अपने एरिया में आग जलाते हैं अब इसकी बाद बीना कोई शोर किये, सब ही डिनर करते हैं, और फिर मारकस और रेगन जमीर पर डाइस गेम खेलते हैं, जहां पर मारकस से गलती से एक लैंप नीचे गिर जाता है, जो एकदम से टूट जाता है, जिससे थोड़ी देर के लिए शोर हो जाता है, और फिर व एक दम डर जाते हैं, फिर ली खिड़की से बाहर देखता है, और तब भी उस चत से दो चुहें नीचे गिरते हैं, जिससे देखकर उनका डर शांत हो जाता है, आप इसके बाद लिए रेगन के लिए एर मशीन बनाता है, जिससे वो सुन सके, और तब भी वहां पर एविल पर इशारों में गुस्टा करती है, और कहती कि वो छोटी बच्ची नहीं है, जिसके बाद लिए उसे एर मशीन देता है, जिसपर रेगन उसे बताती कि उनका बनाये हुआ कोई भी एर मशीन काम नहीं कर रहा है, इसलिए उस मशीन को लेने से मना कर देती है, जिस पर मारकस डर जाता है और जाने से मना करता है तब उसकी माँ एविलीन उसे समझाती है कि उसकी पिता उसे कुछ भी होने नहीं देंगे इसलिए मारकस रिवर पर जाने के लिए तयार हो जाता है पर इस पर रेगन भी ली के साथ जाने की जिद करती है पर ली उसे घर पर रहने के से निगाकर निए फिश निकाला कर मारकरकस को देता है तर फिर क्टाण की आवास से एलेनों की आवास नहीं सुन सकते जिसकी बाद वह और उसे जरने के पीछे ले जाता है और वहाँ पर उसे खुले मन से बोलने के लिए कहता है जिसले मारकस अब जी भरकर बोलने लगता है जिससे उसे खुशी होती है फिर मारकस ली से पुछता है कि क्या वो बेको मौत का कारण रेगन को मानता है जिस पर ली उसे बताता है कि नहीं, जो हुआ उसमें किसी की भी गलती नहीं थी, और वो रेगन से अब भी बहुत प्यार करता है, उदर रेगन एक बैग में कुछ समान लेकर उस जगह पर आ जाती है, जहां पर भी की मौत हुई थी, वो अब उस जगह पर उस प्लेन को रख जिसके पास ही में उसका हस्बन दुखी और उदास खड़ा होता है, जीसे ली चूप रहने कले कहता है, पर फिर वो बुज़र जोरों से चिलाने लगता है, जिसकी बाल ली माकस को उठा कर भागते वे एक पेड़ की पीछे चिप जाता है, और फिर तबी जंगल से वो एल उसके पैर में बुज़ जाती है, जिससे उसके आथ से बी का फोटो एल्बम गिर कर तूट जाता है, जिससे एक शोर हो जाती है, इसलिए अब एविलिन किसी तरह से नीचे आकर रेड़ लाइट्स को ओन कर देती है, पर तब ही उससे बेस्मेंट के ऊपर एक एलियन दिख आता है, और घर के पास आकर वो वहाँ पर उन एलियन को देखता है, जिसकी बाद वो माकस को एक टॉज देता है, और रॉकेट्स और पठाकी को जलाने के लिए बेजता है, जिसके आवाज को सुनकर वो एलियन दूसरी तरफ चले जाए, और फिर वो एविलिन के मदद कर स पीछे से एविलिन अपने पास बुलाती है जिसे सही सलामत देख कर लिए उसे गले से लगा लेता है फिर वो एविलिन और बेबी को नीचे बने कमरे में लाता है और एविलिन को आराम करने के लिए कहता है वहीं रेगन भी दूर से पटाको और रॉकेट्स को देखकर भाग बने लगता है जिस से उसके टॉर्च नीचे गिजाती है और वहीं जब एलियन को बयांकर तकलीफ होने लगती है जिस दर्ध में वहां से बाग निकलता है और तब माकर रेगन को अपने पास कीचे लेता है और चूप रहने का इसारा करता है वहाई उदर एविलिन ली को अपने बच्चों की मज़द करने कले कहती है जिसके बाद ली बेस्मेंट के बाहर आ जाता है और फिर माकस और रेगन को खोजने लगता है वहाई अब माकस और रेगन टावर पर चड़कर आग जलाते हैं पर वह आख थोड़े ही समय में बुझ जाती है जिससे दोनों बहुत दुखी और निराश हो जाते हैं और उदर बेस्मेंट में अब पानी भी बनने लगा था जिससे एविलिन जाग जाती है और तब ही वह उस पानी में एक एलियन को देखती है जो कि उसकी बेबी की तरफ ही आ रहा था इसलिए अब एविलिन कीसी तरह से अपने बेबी को उठा कर उपर से गिर रहे पानी के पीछे चिप जाती है जिसके पांस आकर एलियन उनकी आवाज सुनने की कोशिश करता है पर पाने की आवाज से एविलेन बच जाती है उदर ली दोनों बच्चों को खेट में खोशता है पर उसे उनके बार में कुछ भी पता नहीं चल रहा था और यहां टावर पर अचानक से माकस के नीचे का दरौजा तूट जाता है जिससे वो उसकी अंदर रखे मक्के में ही गिर जाता है जिससे आवाज हो जाती है और तबी दूसरा दरौजा भी तूटकर नीचे गिर जाता है जिससी ली को पता चलता है कि टावर पर कोई है इसलिए बरेकर माकस को बचाने के लिए मक्के में खूच जाती है पर वो खुद उसमें नीचे फज जाती है पर तबी माकस उससे किसी तरह से बाहर निकालता है वहाही लिए अपने पांस से ऐलियन को टौवर के तरफ जाते वे देखता है जिसकी बाद वो भागते वे टौवर की ओर आजाता है पर तब तक वो alien tower पर आ जाता है, जिससे बचने के लिए Marcus और Reagan अपने उपर दर्वाजी को डाल देते हैं, पर तब तक वो alien उन पर हमला कर देता है, जिससे रेगन की ear machine में एक frequency sound करने लगती है, जिससे उस alien को फिर से तकलीफ होने लगती है, इसलिए वो वाँसे भाग निक आसपास उस एलियन की आवाज आने लगती है जिससे वो एकदम डर जाते हैं तब ली माकस और एगन को एक ट्रक में जाने के लिए बेज़ देता है और खुद एक कुलाड़ी लेकर खड़ा हो जाता है इसलिए अब वो एलियन ली पर हमला कर देता है जिससे देखर माकस ट्र से खड़ा हो जाता है और फिर इशारों में रेगन को व्यक करता है कि वो उसे बहुत प्यार करता और हमेशा ही उससे प्यार किया है जिससे देखर रेगन की आंकों में आंसु आ जाते हैं और फिर ली उन दोनों की जान बचाने के लिए बहुत तीज से चिलाता है जिससे जिसका फायदा उठाकर माकस ट्रक का ब्रेक हटा देता है जिसके उनका ट्रक उनकी घर की तरफ चलते वे आ जाती है पर इस घटनव में ली उस ऐलिन के हातों मारा जाता है वह ईह अब एविलिन अपने बच्छों की गले लगकर रोणे लगती है जिसकी बात सभी इली के कमरे में आ जाते हैं जहांपर रेगन अपने पिता का बनाएवा इयर मशिन देखकर रोने लगती है पर तब भी एविलिन को वहाँ पर एक एलीन की होने का एसास हो जाता है जिससे सभी अब एकदम डर जाते हैं कि मानो आज उनका आखरी दिन हो इसलिए अब एविलिन अपने हाथ में गन ले लेती है और तब भी उनके कमरे में वो एलीन आ जाता है और फिर उनकी शोर को सुनकर उन्हें महसूस करने की कोशिश करता है पर तबी रेगन की एर मशीन से फ्रीक्वेंसी साउंड निकलने लगती है जिससे एलीन को बहुत तकलिफ होती है जिसके बाद फिर रेगन वहाँ पर एक बोर्ड पर देखती है कि एलीन की वीक्नेस जानने के बारे में उसकी पिता ने लिखा था जिससे पड़कर रेगन समझ जाती है कि एर मशीन की फ्रीक्वेंसी एलीन की कमजोरी है इसलिए अब वो एर मशीन की फ्रीक्वेंसी को बढ़ा देती है जिससे एलीन तड़पते हुए पूरी तरह से पागल हो जाता है जिसके शूर के कारण फिर छोटा बेबी रोने लगता है जिसकी आवाँ सुनकर अब वो एलियन उसकी ओर बढ़ता है पर रेगन उसे रोकने के लिए फ्रीकेंसी साउंड को और बढ़ा देती है जिसके कारण अंत में एलियन वही ढेर हो जाता है जिसे देख कर वो दोनों खोश हो जाते हैं फर थोडी देर बाद वो एलियन उड़कर फिर से उन पर हमला करता है जिससे फिर एलियन गन से शूर कर देती है और अब वो एलियन वहीं पर मारा जाता है आप इसकी बात एविलिन और एगन कैमरा की रेकॉर्डिंग में देखते हैं कि दो और एविलिन गन की आवास उनकर तेजी से उनकी तरफ आ रहे हैं इसलिए अब वो दोनों हिम्मत और बहादुरी दिखाते वे रेगन फ्रीकुंसी साउंड के लिए मशिन की पाउर को बढ़ा देती है और फिर एविलिन अपने गन को रेलोड करती है ताकि वो उन एलियन का सामना करके अपनी परिवार का रक्षा कर सके और इसी इंकम्प्लीट एंडिंग के साथ ये पार्ट वन यहीं समापत हो जाती है अब अगर आपको इसका आगे का पार्ट देखना है तो इसका लिंक आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अगर नहीं तो इसका एक्स्पैनेशन में जल्दी करूँगा और तब तक के लिए धन्यवाद दोस्ते